हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल BIG LRANING पे स्वागत है। आज से यानी कल से हम अपने इंट्रोडक्शन क्लास में currentAffairs के बारे में बता दिए थे कि currentAffairs की तैयारी हम किस तरीके से करने वाले हैं। तो उसमें हम कई चीज़ों को देखे थे कि currentAffairs पढ़ेंगे कैसे और उसमें संगठन जो महत्वपूर्ण है उनको भी हम देखेंगे। तो आइए आज से हम प्रॉपर तरीके से अपनी currentAffairs क्लास को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कुछ मोटिवेशनल लाइनों के साथ आज की कक्षा की शुरुआत करते हैं हम लोग। तो अपने जीवन में चमत्कार होने का इंतजार मत करो, प्रयास करो और खुद एक चमत्कार बन जाओ। यानी कि चमत्कार खुद से करना है, ये चीज़ कोशिश करो आप लोग, और तभी चमत्कार होना संभव है। उसके बाद फिर हम अपनी क्लास को शुरू करने से पहले यह जानने का प्रयास करेंगे कि कैसे हम अपनी क्लास को स्टार्ट करेंगे। तो डेली हम पहले एक currentAffairs की क्लास में इसमें हम एक संगठन को पढ़ेंगे, जितने भी चाहे वो देश लेवल का हो और चाहे विश्व का हो। उसके बाद फिर हम एक राज्य के बारे में जानने का प्रयास करेंगे। जैसे अभी टोटल 28 एवं 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो इनसे संबंधित एक एक राज्य को हम डेली करने का प्रयास करेंगे और साथ ही साथ जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकते हैं हमारी परीक्षा के लिहाज से, तो उसको भी हम देखने का प्रयास क्वेश्चन आंसर के माध्यम से करेंगे। तो इसी तरीके से currentAffairs की क्लास में जितने भी महत्वपूर्ण संगठन हैं, जैसे हमने कुछ संगठनों के नाम कल आपको बताया था अपने इंट्रोडक्शन क्लास में, तो जब तक संगठन समाप्त नहीं हो जाएंगे संगठन को देखेंगे। उसके बाद फिर एक एक राज्य को डेली देखेंगे, जो उसके बाद फिर प्रश्न उत्तर जितना भी संभव हो सकेगा, जो महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर हमारी परीक्षा के लिहाज से संभव होंगे, उसको भी हम देखने का प्रयास करेंगे। तो आइए हम अपनी कक्षा की शुरुआत करते हैं। तो आज जैसे कि हम ब्रिक्स देशों के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ब्रिक्स जो संगठन है और ब्रिक्स ये हमारी परीक्षा के लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण संगठन है। अभी हाल फिलहाल में इसकी बैठक भी जून जून 2022 में की गई है। तो इससे संबंधित प्रश्न हमारे परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, तो पहले यह संगठन हम देखने का प्रयास करते हैं। तो ब्रिक्स जो है इसकी स्थापना जो हुई वो जून 2006 में हुई और इसका जो मुख्यालय है वो है शंघाई में। तो और भी इससे संबंधित क्या महत्वपूर्ण बातें हैं, तो ब्रिक्स दुनिया की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं जैसे कि इसमें पांच देश हैं, ब्राजील है, रूस है, ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका समूह का एक संक्षिप्त शब्द है जिसको मिला के ब्रिक्स देश को बनाया गया है। उसके बाद 2001 में ब्रिटिश एक अर्थशास्त्री थे जिनका नाम था जिम ओ'नील ने ब्राजील, रूस और भारत और चीन चार उभरती और अर्थव्यवस्थाओं का वर्णन करने के लिए ब्रिक्स शब्द ब्रिक्स शब्द को गढ़ा था। उसके बाद 2006 में ब्रिक्स विदेश मंत्रियों की पहली बैठक के दौरान समूह को औपचारिक रूप दिया गया था। यानी कि औपचारिक रूप कब दिया गया, तो 2006 में दिया गया। लेकिन दिसंबर 2010 में दक्षिण अफ्रीका को ब्रिक्स यानी कि ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना में दक्षिण अफ्रीका को शामिल करने के बाद इसका जो पूरा नाम किया जाता है वो क्या कर दिया जाता है, ब्रिक्स। यानी ब्रिक्स को अब ब्रिक्स के नाम से जानने लगे। उसके बाद फिर इन्हीं के संक्षिप्त नाम से आगे के एक एक अक्षर को लेके ये संगठन बनाया गया है। उसके बाद फिर हम ब्रिक्स का देखते हैं कि ब्रिक्स का क्या हिस्सा है, तो पूरे वैश्विक स्तर पे ब्रिक्स की क्या भूमिका है। तो ब्रिक्स विश्व के पांच सबसे बड़े विकासशील देशों का एक साथ लाता है, यानी कि जो ब्राजील है, रूस है, चीन है, इंडिया है और रसिया है, इन पांच देश का जो है वो वैश्विक आबादी का कुल 41 परसेंट हिस्सा पूरे विश्व में योगदान देते हैं। और वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जो इनका जीडीपी में जितनी जीडीपी है पूरे विश्व की 24 परसेंट इन पांच देशों की जीडीपी है। और टोटल वैश्विक व्यापार का इन पांचों देश की जो हिस्सेदारी है वो 16 परसेंट है। यानी कि आबादी पॉपुलेशन जो है वो 41 परसेंट है। उसके बाद जीडीपी जो है वैश्विक स्तर पे वो है 24 परसेंट और ट्रेड जो है वो टोटल कितना है? 16 परसेंट वैश्विक स्तर पे। उसके बाद अध्यक्षता इसकी कैसे होती है? तो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता जो होती है प्रतिवर्ष, यानी कि हर साल ब्रिक्स जो देश हैं उनके क्रमानुसार सदस्य देशों के सर्वोच्च नेता द्वारा की जाती है। यानी कि जो स्टार्टिंग होगा वो पहले ब्राजील, फिर रूस, फिर इंडिया, फिर चाइना, फिर साउथ अफ्रीका। इनके जो प्रमुख होंगे, यानी कि जो देश का प्रमुख होगा, उनके द्वारा इसकी अध्यक्षता हर साल की जाती है एक क्रम के अनुसार में। तो उसके बाद यह चर्चा में क्यों रहा, ब्रिक्स देश चर्चा में क्यों रहा? तो हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री चौदहवें ब्रिक्स सम्मेलन में भाग लिया, जिसकी वर्चुअली मेजबानी चीन द्वारा की गई थी। यानी कि इसकी जो बैठक हुई वो ऑनलाइन मोड में हुई, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे हुई, सभी जो पांच देश थे उनके माध्यम से की गई। तो इसकी अध्यक्षता जो इस बार की गई थी वो चीन के द्वारा की गई थी, यानी कि चीन इसका अध्यक्षता या मेजबानी कर रहा है। और चौदहवें ब्रिक्स सम्मेलन की विषय और जो थीम है वो है उच्च गुणवत्ता वाली ब्रिक्स साझेदारी को बढ़ावा देना और वैश्विक विकास के लिए एक नए युग की शुरुआत करना। यह इसकी थीम थी चौदहवें ब्रिक्स सम्मेलन की। और संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, मिस्र, Kazakhstan, Indonesia, Argentina, Nigeria, Senegal, Thailand सहित देशों के मंत्रियों के साथ मुख्य बैठक के हिस्से के रूप में ब्रिक्स प्लस आभासी सम्मेलन भी आयोजित किया गया। यानी कि ब्रिक्स में जो पांच देश हैं और पांच प्लस इतने जितने भी यूएई हुआ, सऊदी अरब हुआ, मिस्र हुआ, कजाकिस्तान हुआ, इंडोनेशिया, अर्जेंटीना, इतने जितने देशों का नाम यहाँ लिखा गया है, इनके द्वारा भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के माध्यम से उस बैठक को इन लोगों को जोड़ा गया। उसी को ब्रिक्स प्लस के नाम से सम्मेलन जो किया गया वो ब्रिक्स आभासी प्लस सम्मेलन के नाम से उसको हम जानते हैं। उसके बाद फिर ब्रिक्स की पहले क्या है, तो ब्रिक्स की क्या पहल है उसको भी हम देख लेते हैं। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक, आपने इसके बारे में पढ़ा होगा। न्यू डेवलपमेंट बैंक वर्ष जो 2014 में ब्राजील के छठे फोर्टेलेजा ब्रिक्स शिखर सम्मेलन के दौरान ब्रिक्स नेताओं ने न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना पर समझौता किया। यानी कि अगर ये कहा जाए कि न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना किसके द्वारा की गई, तो ब्रिक्स देशों के द्वारा की गई। और इसकी इसका मुख्यालय कहाँ है, तो वो शंघाई में है।
यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक की भी मुख्यालय शंघाई में है और ब्रिक्स देशों का जो मुख्यालय है वो भी कहाँ है? वो भी शंघाई में है। उसके बाद फिर आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था की भी मतलब बात करता है कि आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था भी ब्रिक्स के द्वारा इसको शुरुआत की गई। तो वैश्विक वित्तीय संकट की संभावना को मद्देनजर रखते हुए ब्रिक्स राष्ट्रों ने वर्ष 2014 में, यानी कि जिस वर्ष न्यू डेवलपमेंट बैंक का स्थापना किया गया, उसी उसी समय वैश्विक वित्तीय संकट को निपटने के लिए जो आकस्मिक रिजर्व व्यवस्था यानी कि सीआरए की व्यवस्था की गई 2014 में ही। और सीमा शुल्क समझौता, इससे भी मतलब ब्रिक्स के एक पहल है। तो ब्रिक्स देशों के बीच व्यापार परिवहन समन्वय और सुगमता के लिए सीमा शुल्क समझौते पर भी हस्ताक्षर किए गए हैं। किसके द्वारा? तो ब्रिक्स देशों के द्वारा। उसके बाद अगली जो पहल है ब्रिक्स की, वो सिंदूर संवेदन उपग्रह का जो प्रक्षेपण किया जाएगा वो भी ब्रिक्स देशों के द्वारा ही, ब्रिक्स देशों की एक पहल है। तो उपग्रहों का एक रिमोट सेंसिंग तारामंडल लॉन्च लॉन्च किया गया इसके द्वारा, ब्रिक्स के द्वारा। उसके बाद इसमें छह उपग्रह शामिल हैं, जिसमें से दो भारत के हैं, दो चीन के हैं, एक रूस का है और एक ब्राजील का है। चीन सहयोग द्वारा इसको विकसित किया गया। उसके बाद इनसे संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं हमारे परीक्षा के लिहाज से, उसको भी हम देख सकते हैं। जो महत्वपूर्ण घटनाक्रम था ब्रिक्स से संबंधित, उसको हम देख चुके हैं। तो तेरहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? जैसे कि चौदहवां जो किया गया वो चीन में किया गया, तो इससे पहले वाला जो किया गया था वो किया गया था भारत में, नई दिल्ली में। इसी से संबंधित यूपीएससी में 2016 में क्वेश्चन पूछा गया ब्रिक्स संगठन के बारे में, तो उसको भी देख लेते हैं। न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना N E sorry N P E C द्वारा की गई। जैसे कि हमने बताया कि न्यू डेवलपमेंट बैंक की स्थापना जो की गई है वो किसके द्वारा की गई है? ब्रिक्स देशों के द्वारा। तो ब्रिक्स देशों के द्वारा की गई। और न्यू डेवलपमेंट बैंक का जो मुख्यालय है वो कहाँ है? वो शंघाई में है। यानी कि इसको हम बताएं आपको कि न्यू डेवलपमेंट बैंक का संघा जो मुख्यालय है वो भी शंघाई में है और ब्रिक्स देश का जो मुख्यालय है वो भी शंघाई में है। यानी कि पहला स्टेटमेंट जो है वो गलत है और दूसरा सही है।
तो उपयुक्त कथनों में से कौन सा विकल्प सही है उसका आपको चुनाव करना है। तो केवल एक सही है या केवल दो सही है या एक और दो दोनों सही है, या तो ना तो एक सही है ना तो दो सही है। तो इसका भी आपको चयन करना है। तो जैसे कि पहला पहला स्टेटमेंट गलत है और दूसरा सही है, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो केवल दूसरा विकल्प सही है, यानी कि इसका आंसर जो है वो बी ऑप्शन है। उसके बाद जून 2022 में आयोजित चौदहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन जो हुआ वो कहाँ आयोजित किया गया? तो दक्षिण अफ्रीका, ब्राजील, भारत और चीन। जैसे कि हमने बताया चौदहवां जो ब्रिक्स सम्मेलन हुआ उसकी अध्यक्षता या मेजबानी चाइना के द्वारा की गई, तो ये इसका जो सही विकल्प है वो चीन है। उसके बाद फिर हम अब हम आते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों के ऊपर कि आज में जो महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं अपने परीक्षा के लिहाज से, currentAffairs के लिहाज से, तो उसको भी हम देखते हैं। तो प्रश्न हम लोग पहले प्रश्न पढ़ेंगे, तो उसके बाद एक दो सेकेंड का आपको मौका दिया जाएगा, वीडियो पॉज करके आप उसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो आइए हम क्वेश्चन आंसर की शुरुआत करते हैं। विनेश फोगाट ने सर्बिया में विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो इसमें चार विकल्प दिए गए हैं, आप इसका एक सही विकल्प का चयन करके कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर दे सकते हैं। तो जैसे कि आप इसका उत्तर दे चुके होंगे, तो इसका जो सही विकल्प है वो है कांस्य, यानी कि जो सर्बिया में विश्व कुश्ती चैंपियनशिप हुआ विनेश फोगाट के द्वारा, उसमें कौन सा पदक जीता गया? तो वो कांस्य पदक जीती। दूसरा जो क्वेश्चन है, भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय किस राज्य में खोला गया? तो इसका भी उत्तर आप दीजिए। तो आप इसका भी उत्तर देख लिए होंगे। तो ऐसा जो पहला वानिकी विश्वविद्यालय खोला गया वो किस राज्य में खोला गया? वो तेलंगाना में खोला गया। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं, खाद्य सुरक्षा एटलस वाला तीसरा राज्य कौन सा है? तो इसका भी उत्तर आप दीजिए। तो इसका उत्तर जो सही है वो है झारखंड राज्य जो है वो खाद्य सुरक्षा एटलस में तीसरा राज्य बना। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं, भारत और किस देश की नौसेना के बीच सैन्य अभ्यास जी मैक्स 2022 की शुरुआत की गई? सैन्य अभ्यास जी मैक्स भारत और किस देश के बीच शुरुआत की गई, इसका भी उत्तर आप दे सकते हैं।
तो इसका जो सही उत्तर है वो है जापान के द्वारा, यानी कि भारत और जापान के बीच सैन्य अभ्यास जी मैक्स 2022 की शुरुआत की गई। हाल ही में औद्योगिक निवेश को आकर्षित करने वाला कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा? तो इसका भी उत्तर आप कमेंट बॉक्स में दीजिए। तो आंध्र प्रदेश जो राज्य है वो औद्योगिक निवेश आकर्षित करने वाला शीर्ष स्थान पर रहा आंध्र प्रदेश। और किस राज्य ने दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय की स्थापना की? तो हरियाणा राज्य जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय की स्थापना करने जा रहा है। उसके बाद किसने हाल ही में आवश्यक दवाइयों की सूची 2022 को जारी किया है? मनसुख मांडविया के द्वारा आवश्यक दवाइयों की जो सूची पेश की गई है 2022 में, वो मनसुख मांडविया के द्वारा की गई है। और कौन सी राज्य सरकार मुख्यमंत्री गौवंश मोबाइल चिकित्सा योजना लॉन्च किया है? तो इसका भी उत्तर आप, तो ऐसा करने वाला जो राज्य है वो है छत्तीसगढ़। दुनिया का सबसे बड़ा carbon fibre plant Reliance Industries 2025 कहाँ स्थापित करने जा रहा है? तो या बनाया जाएगा, तो वो कौन सा राज्य है? तो गुजरात राज्य। उसके बाद हाल ही में पहला राज मिर्च राजा मिर्च महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो इसका जो सही विकल्प है वो है नागालैंड में। नागालैंड में पहला राजा मिर्च महोत्सव मनाया गया। उसके बाद हाल ही में यूएस ओपन पुरुष, जो इसमें जैसे पुरुष और महिला दोनों होते हैं, का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? तो कार्लोस अलकराज ने यूएस ओपन पुरुष 2022 का खिताब जीता और ये सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बने। भारत में क्वांटम कंप्यूटर को आगे बढ़ाने के लिए हाल ही में किस आईआईटी या आईबीएम के साथ साझेदारी की गई? तो ये ऐसा करने वाला आईआईटी मद्रास है। कहां पर हाल ही में pension at your door step पहल शुरू की गई? कौन से स्थान पे? Pension at your door step पहल किसके द्वारा शुरू की गई? तो वो मुंबई के द्वारा शुरू की गई। किस राज्य सरकार ने हाल ही में समान नागरिक संहिता पर एक समिति का गठन किया है? तो जैसे कि समान नागरिक संहिता जो है वो हमारे आर्टिकल 44 में इसका उल्लेख किया गया है, डीपीएसपी का पार्ट है ये। और भारत में एकमात्र राज्य में अभी तक समान नागरिक संहिता लागू है तो वो कौन सा राज्य है? गोवा। तो समिति अभी हाल ही में किस राज्य के द्वारा समान नागरिक संहिता पर एक समिति गठित की गई है? तो वो राज्य है उत्तराखंड के द्वारा। हाल ही में किस देश ने खुद को परमाणु संपन्न देश घोषित किया गया है? तो इसका भी उत्तर आप दे सकते हैं। तो उत्तर कोरिया, उत्तर कोरिया के द्वारा अपने आप को खुद को परमाणु संपन्न देश घोषित किया गया। तो इस प्रकार अब जो देशों की संख्या है जिनके पास परमाणु हथियार हैं, ऐसे देशों की संख्या 9 देश हो गए। केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने हाल ही में किस राज्य में नई तटीय क्षेत्र प्रबंधन योजना को मंजूरी दी है? तो इसमें भी 4 विकल्प दिए गए हैं, इसका भी उत्तर आप दे सकते हैं। तो केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय ने हाल ही में किस राज्य में एक तटीय क्षेत्र प्रबंधन योजना लागू किया गया है? तो किस राज्य के द्वारा लागू किया गया है? तो ऐसा करने वाला कौन सा राज्य है? कर्नाटक।
हाल ही में किस राज्य ने राज्य में समुद्री विरासत परिसर बनेगा, ऐसा करने वाला कौन सा राज्य है? समुद्री विरासत जो परिसर है ये कौन से राज्य में बनाया जाएगा? तो वो गुजरात राज्य में बनाया जाएगा। और भारतीय सेना ने हाल ही में कहां पर संयुक्त अभ्यास गगन स्ट्राइक शुरू किया गया है? तो वो गगन स्ट्राइक कहां शुरू किया गया? तो पंजाब राज्य में शुरू किया गया। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हाल ही में फल्गु नदी पर भारत के सबसे लंबे रबर बांध का उद्घाटन किया है? तो भोपाल, झारखंड, बिहार या पश्चिम बंगाल। तो ऐसा करने वाले जो राज्य है वो बिहार राज्य है, जिस पे रबर बांध बनाया गया है वो फल्गु नदी पे बनाया गया है। हाल ही में पांचवें भारत अमेरिका समुद्री सुरक्षा वार्ता का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये इसका आयोजन जो किया गया वो नई दिल्ली में किया गया। ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है इस पीपीटी का। तो हाल ही में ई अभियोजन पोर्टल के उपयोग में शीर्ष पर कौन सा राज्य रहा है? ई अभियोजन पोर्टल के उपयोग में शीर्ष पर कौन सा राज्य रहा है? तो वो उत्तर प्रदेश राज्य रहा है। तो आज से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न थे उनको हम देख लिए हैं। तो हम जैसे कि भारत से संबंधित जितने भी राज्य हैं या जितने भी यूटियां हैं तो उसको एक एक करके हम लोग अच्छे से समझ लेंगे तो हमें और सारी जो समस्याएं जो क्वेश्चन संबंधित सॉल्व करने में आती हैं तो वो हम हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो आइए हम आज कौन से राज्य के बारे में जानने वाले हैं इसको भी हम देखते हैं। तो जानिए अपने भारतीय राज्य तेलंगाना के बारे में। तो आज हम तेलंगाना के बारे में पढ़ने वाले हैं। तेलंगाना की राजनीतिक स्थिति है क्या है, उससे संबंधित क्या और भी बातें हैं, तो उनको हम एक एक करके जो लगभग जानकारियां हैं तेलंगाना राज्य से वो हम समझने का प्रयास करते हैं। तो तेलंगाना की राजनीतिक स्थिति क्या है पहले यह जानने का प्रयास करते हैं। जो यहाँ के मुख्यमंत्री हैं वो के चंद्रशेखर राव हैं। जैसा कि आप तस्वीर में इनको देख पा रहे होंगे तो ये के चंद्रशेखर राव हैं जो तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ की राज्यपाल कौन है? तो तमिलिसाई सुंदरराजन जो है यहाँ की राज्यपाल बनाई गई हैं। और उसके बाद जो राजभाषा है यहाँ की वो कौन से है? वो तेलुगु और उर्दू उर्दू के द्वारा यहाँ की राजभाषा है। और राजधानी क्या है तेलंगाना की? तो हैदराबाद जो है वो तेलंगाना की राजधानी है। वहाँ का विधानमंडल जो है आप देख सकते हैं, विधानमंडल का स्वरूप ये है। तो विधानमंडल यानी कि दो सदनीय व्यवस्था तेलंगाना में है। अभी आपको जैसे पता है कि छह राज्यों में द्विसदनीय व्यवस्था है, तो उन्हीं में से एक तेलंगाना राज्य भी है जहां पे दो सीटें हैं। तो वहां पे विधानसभा और विधान परिषद बनाई गई हैं। तो विधानसभा में कुल कितनी सीटें वहां पर हैं? तो एक सौ उन्नीस सीटें हैं। और विधानमंडल में कितनी सीटें हैं? सॉरी, यहाँ विधानमंडल विधान परिषद होता है, यानी विधानमंडल के दो भाग हैं, विधानसभा और विधान परिषद। विधान परिषद में कुल 40 सीटें हैं। और उसके बाद फिर वहाँ पे लोकसभा में कुल कितनी सीटें हैं? तो लोकसभा में 17 सीटें हैं और राज्यसभा में 7 सीटें हैं। और इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी क्या है? तो सीमा साझा करने वाले जो राज्य हैं, यानी तेलंगाना राज्य से कौन-कौन से राज्य बाउंड्री बनाते हैं, उसको भी हम देखने का प्रयास करते हैं। तो ऐसे 5 राज्य हैं जो तेलंगाना राज्य से अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैप में, ये है हमारा तेलंगाना। तो इससे महाराष्ट्र की बाउंड्री टच होती है। उसके बाद फिर ये आपका कर्नाटका है, तो कर्नाटक की भी बाउंड्री टच कर रही है। उसके बाद फिर आंध्र प्रदेश की बाउंड्री से टच कर रही है। उसके बाद फिर उड़ीसा जो है, उड़ीसा की बाउंड्री यहाँ हल्की से टच कर रही है तेलंगाना से, तो उड़ीसा राज्य भी है। और छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ भी, यानी कि जो तेलंगाना राज्य से कितने राज्य मतलब इससे बाउंड्री साझा करते हैं, तो ऐसे कुल राज्य 5 हैं जो तेलंगाना राज्य से अपनी बाउंड्री साझा करते हैं। तो महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटक हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, उड़ीसा हो गया और छत्तीसगढ़, यानी कि इतने राज्य हैं जो तेलंगाना राज्य से अपनी बाउंड्री साझा करते हैं। उसके बाद इनसे संबंधित और क्या बातें हैं, तो तेलंगाना राज्य से संबंधित कुछ महान हस्तियों को भी हम जानने का प्रयास करेंगे। तो आप पढ़ते होंगे कि तबला वादक जो थे जाकिर हुसैन, वो कहाँ के थे? ये है जाकिर हुसैन जी की तस्वीर। तो ये तबला वादक जो जाकिर हुसैन थे, ये भी कहाँ के थे? तेलंगाना के थे। और टेनिस खिलाड़ी जो है सानिया मिर्जा, उनको भी तेलंगाना राज्य से ही संबंधित हैं वो। जो सरोजनी नायडू हैं, जिनको भारत की कोकिला नाम से भी जानते हैं और राजनीतिक में भी इनकी वो थी, तो ये हैं सरोजनी नायडू, जिसको हम भारत की कोकिला के नाम से भी जानते हैं। और क्रिकेट खिलाड़ी बीबीएस लक्ष्मण जो जी थे, वो भी कहाँ से संबंधित थे? वो थे तेलंगाना राज्य से। तो इनसे संबंधित जो कुछ महान हस्तियां हैं उसको भी हम देख लिए जो तेलंगाना राज्य में जन्म लिए थे। और उससे बाद फिर अन्य महत्वपूर्ण जानकारियाँ, यानी कि वहाँ का राजकीय पशु क्या है, राजकीय पक्षी क्या है, राजकीय फूल क्या है, राजकीय फल क्या है, राजकीय खेल क्या है, या प्रमुख त्यौहार वहाँ का क्या है, तो उसको भी हम देखने का प्रयास करते हैं। तो राजकीय जो पशु है उसको चीतल या चितकबरा हिरन के रूप में जानते हैं। तो जो ये आप मैप में इसको देख पा रहे होंगे। और राजकीय पक्षी जो है नीलकंठ, नीलकंठ की ये तस्वीर है, आप इसको भी देख सकते हैं। उसके बाद फिर राजकीय फूल जो है कसौंद, कसौंद का फूल इस तरीके से होता है, इसको भी हम देख सकते हैं। और राजकीय फल जो होता है वहाँ का, उसको आम मानते हैं। उसके बाद फिर राजकीय खेल कौन सा है, तो कबड्डी वहाँ का राजकीय खेल है। और जो प्रमुख त्यौहार वहाँ का मनाया जाता है, बोनालू जो त्यौहार है, वो उस त्यौहार की एक झलक ये भी है कि वो उस त्यौहार को कैसे मनाया जाता है। तो इस त्यौहार में माँ देवी काली की वो लोग पूजा करते हैं और यह देख रहे हैं तस्वीर में। उसके बाद फिर अन्य महत्वपूर्ण जानकारियों में वहाँ की प्रमुख नदियाँ क्या है, वहाँ पे खनिज क्या-क्या पाए जाते हैं, तो उसको भी हम देखने का प्रयास करते हैं। तो जैसे कि प्रमुख नदियाँ जो हैं, गोदावरी जिसको दक्षिण गंगा के नाम से जानते हैं, और प्राणहिता ये भी एक नदी है, और भीमा है, कृष्णा है, तुंगभद्रा है, और मूसी, मूसी नदी है। तो ये प्रमुख नदियां हैं वहाँ की, तेलंगाना राज्य की। और वहाँ पे कौन से प्रमुख खनिज पाए जाते हैं उसको भी हम देखते हैं। तो लोहा वहाँ खूब पाया जाता है, चूना पाया जाता है, कोयला पाया जाता है, पत्थर पाया जाता है। तो जैसे कि आज की जो क्लास है वो यहीं पे समाप्त होती है, लेकिन आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हमने दिए हैं कि जिसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो भारत में पोलियो दिवस कब मनाया जाता है, इसका उत्तर भी आपको देना है। विश्व मछली दिवस कब मनाया जाता है, इसको भी आपको देना है।
पोलियो दिवस कब मनाया जाता है भारत में, और विश्व बांस दिवस कब मनाया जाता है, इसका भी उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। नहीं तो कल क्लास प्रारंभ होने से पहले हम इसका उत्तर आपको बता के तो अपनी कक्षा की शुरुआत करेंगे। आपको हमारा यह वीडियो या हमारा लेक्चर कैसे लगा कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। Thank you very much.